क्लैश अधा कासल डब्री नेक्श प्रेमियम लाइवेंट अब सिर्फ एक हफते की दूरी पर रह गया है इससे पहले में क्लैश अधा कासल के बारे में आपको बताओ एक्सकुलूसिव अपडेट निकल अगर सामने आ रही दोसो ब्रॉक लैशन से जोड़ी भी ब्रॉक लै ला था दोसो हेवर्ड फिल्ड के बाहर दोसो लैशनर को देखा गया है मिया लैशनर के साथ जिन्हों दोसो शॉट पुट में एक बैतरीन परफोर्मेंस दी हाला कि दोसो टॉप थ्री में नहीं आ पाई लेकिन वह वहां फिफ्त जरूर आई है शॉट पुट यानि कि दो लैशनर इसमें थोड़े से ओल से नज़र आ रहे है थोड़े से आउर ओफ शेब नज़र आ रहे हैं लेकिन आप जानते लैसनर जब भी लाटेंगे वह बिल्गुल शेप में रहेंगे क्योंकि हमने पास्ट में हमेशा से लैशनर को एक बीस्टी शेप में देखा है और ब बात करी जाए Clash of the Castle की तो यह अब सिरफ एक हटे की दूरी पर रहे गया है जो कि 15 जून को हम लोगों को देखने को मिलेगा इसकी टाइमिंग का फजा यूनिक है यह दोस्तों आप लोगों को रात को साड़े ग्यारा बज़े आएगा 15 जून को इसके अंदर कुल मिलाकर 4-5 इस चांव मिलेका तो बेली टो बैलीत तो नियावाल य हो we doos सब्साथेन जाए करूं काटाउम को का ऌफिक जोटा सील कर आ रहेगा दोस्तों के प्रोमोंनेल record को काफि का बेटा तुमने तो अभी भी स्टार्ट किया है हम 2008 2009 से पाइट देते आ रहे हैं और आल अवर दी वर्ल्ड हमने फाइट दी है पाइपर नीवन का दोस्तो यह डिसेंट प्रोमो उन्हें क्या जीत दिलवाने के लिए काफी है चले डिसकस कर लेते हैं तो यहां दोस्तो मेरे स साथ पाइपर नीवन चले हुई है ब्रस 700 के ऊपर काफी डिसेंट अंतर है और यहां एक चीज़ तो साफ है कि गाइस पाइपर नीवन की हो सकता है पफॉर्मिंस काफी तगडी रहे लेकिन यहां बेली जितेगी इसके बाद दोस्तों जो अगला मैच हम लोगों को देखन करेंगे तो अब दोस्तों को सकता है तो अदिशनल मैच जो कि हमने डिसकस क्या था अभी वह दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं तो गंतर वर्स रैंडी ओर यहां कनफर्म हो सकता है दरसल साथी अरिया में जो कुछ वा आप लोगों ने दिखा वहां रैंडी ओर्टन कि गॉत दोस्तों कॉइसर जो है ऑपना मैच हार जाते हैं कि प spit allah हार जाते हैं लेकिन यह जीजित भी आिय देगी कि गाईज वहारनने नहीं वाले थे वहाँ दोस्तों कहीं न कहीं रैफ की बहुत बड़ी गलती थी तो ऐसे में दोस्तों हो सकता है पर्टिकुलर मैच अप दोस्तों आप लोगों को यहां रिमैच होते वे नजर आए और यह चीज भी हो सकते हैं कि इस बारी चीजें वैसी ना जाए और रेड़ी ओंटन दोस्तों आपको ब्रै्ड न्यू किंग बनते होए यहां नजर आए चुक्की दोस्तों गंतर को यहां बुक नहीं किया गया और गंतर का कहीं ना कहीं एक बड़ा रिलेशन है दोस्तों स्कॉट्लेंड, इंग्लेंड इन दोनों कंट्री से तो यहाँ दोसो आई थिंक ट्रिपल एस दोसो हमें सर्प्राइज दे सकते हैं अब पार्टिकुलर मैच हम लोगों देखने को यहाँ मिल सकता है बात करी जा दोसो इस एकले मैच की दुगा इसके बाद जोगला मैच हम लोगों देखने हो बलेगा न वो काफी हीज रहने वाला है यह जो मैच है यह दोसो कल की स्मैडाउन में ही लोगड अब हुआ है और इसके अंदर दोसो हमें मल्टिपल फीमेल सुपरस्टार्स हापरस में भीड़ते वे निज़र आने वाली है यह मैच होने वाला है यह होने माला दोस्तों दोस्तों व्लेयर एंजेड कारिकिलकाल जो क्छी फेस करने वाले एक नहीं दो-दो टीम को दोस्तों की की रुपर अधराल थे मैच यहाथ है लेकिन इसके अंदर दोस्तो एक चीज तो शेयर है कि हम लोगों को जादा कुछ बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलेगा जहां तक बात करूँ दोस्तो अलबा फायर की और बात करूँ दोस्तो शेरा बेजल एंस्ट्राक की यह तो टीम्स बहुत अच्छी है लेकिन अगर मैं कमपैरेजन करूँ उनका जेड कारगिल एंड बियांका की खिलाफ तो जेड एंड बियांका दोस्तो इस टाइटल को कहीं न कहीं रेलेविंट बना रही है से पहले जो भी टाइटल जीतता था कहीं न कहीं उसके साथ कुछ अब शुगन घटी जाता था लेकिन यहां ऐसा कुछ नहीं होने वाला है मैच के अट्स नहीं निकले हैं सिधरी बता रहा हूं क्यूंकि यह मैच कल ही कंपर्म हुआ तो एक दिन में उट्स आने वैसे भी पॉसिबल नहीं देए लेकिन स्टिल दोस्तो मैं अपने परिक्शन दे रहा हूं काफी सॉलिड परिकशन दे रहा हूं चैड गेबल है वो फेस करने वाले हैं सेमी जेन को वैल इस मैच के बारे में कहूँ तो इस मैच अपने आप में इसलिए भी हूज है क्योंकि काफी टाइम से दोस्तो चैड गेबल चाहते थे पर्टिकुलर मैच बने जब सेमी पर अटेक किया है वो इस ऑपरचुनिटी का इ बोटिस को दोस्तों उन्होंने माइंड वाश कर रखा है और तो जावा मैक्सिम डूपरी की भी हो नहीं सुन रहे हैं तो अब रहाब में दोस्तों इंटर कॉंटेंटल चैड गेबल की तो चले हुए प्लस दोसों के ऊपर काफी डिसेंट अंतर है और यहां दोस्तों एक इश्य हो रहा है कि सेमी जेन इसके अंदर नहीं हारने वाले में मैचेज में दोस्तों सबसे पहले हम में इवेंट को ही डिसकस कर लेते हैं तो गाइस में इवेंट जो देखने को मिलेगा में मैचेज में वो रहेगा दोस्तों ड्रिव मेंटायर का जो की फेस कने वाले डि पूरा का पूरा प्रीमिम लाइवेंड दोस्तों इसी मैच के इर्दगिर्द घुम रहा है। पता चलती है कि गाइस उन्होंने अभी तक टाइटल को संजो कर रखा है। प्रिष्ट चले में प्लस सौ के उपर उतना भी बड़ा अंतर नहीं है। लेकिन चूंकि दोस्तों यहां ड्रिव मेकेंडायर लीड कर रहे हैं। और ड्रिव मेकेंडायर की सरजमी है। और इवन रिपोर्ट्स भी यह सजस्ट करिए कि आग जाकर सीम पंक वर्सिस मेकेंडायर बन सकता है। के लिए यहां दोस्तों मैं मेकेंडायर को पिक करूँगा। मेकेंडायर हम लोगों को ब्राइन यू वर्ड हीड चैंपियन बनते वे नजर आएंगे 15 जून को। बात कली जाए दोस्तों अब उस मैच की जो की मेन इवेंड में तो नहीं होने वाला लेकिन इसके अंदर आपको मेन इवेंट जैसे सर्प्राइज देखने को मिल सकते हैं। यह जो पर्टिकॉलर मैच होने वाला है ना गाईज यह काफी बड़ा सर्प्राइज है हमारे लिए क्योंकि किसी ने नहीं सोचा था कि यह मैच यहां बनेगा। रीजन आप जानते हैं। अब नहीं कुछ टायम पहले दोस्तो एजए स्टाइल्स निक्रली से शोचीज कहते हैं। मैच की स्टीपोलेशन ही चेंज कर दी जहां है वन ऑन वन होना था कोडी ने कहा कि बेटा हम तो तुम से वह बुलवाएंगे जो कि तुम बोलने वाले थे यानि कि आई कुट तो यह मैच दोसो आई कुट मैच होने वाला है और लेजंडरी आई कुट मैच इसकी बात जब लगती है तो जॉन सिना दिमाग में आते हैं कि जॉन सिना कभी आई कुट नहीं कहते थे और सेम चीज़ दोस्व मुझे लगता है कि कोडी की किस में भी होने वाली है यहां कोडी का बताया चाहरा है कि भरपूर खुन बहने वाला इंसाइडर्स के माने, तो गाइस, कोडी रोट्स इसमें खुनम खान होने वाले हैं, इससे पहले बारे ब्लीड कर चुके हैं, लेकिन इंसाइडर्स के माने, यहां दोस्वा आप लोगों को कुछ बड़ा देख बहुत जादा बड़ा अंतर है, यानि कि इसके अंदर AJ Styles के जीतने के चांसिस लगबग लगबग नाखे बराबर हैं, और इसके अंदर दोस्वा हम लोगों को कोडी रोट्स जीते में नजर आएंगे, जो कि जैसे तैसे दोस्वा एजे से I quit बलवाएंगे, अब वो कैसे ह बहुता है, वो तो गाइस वहीं पता चलेगा, लेकिन यहाँ दोस्वा एक और चीज निकल अगर सामने आ रही है, जेरी नूस की तरफ से दोस्वा एक रिपोर्ट निकली है, जिसके अंतरगत क्या चीज बताई जा रही है, जस्ट स्माल टीज सुनर रेदर देन लेटर, यानि कि समय से पहले कुछ ऐसा होने वाला, आप जानते इस आइकन का मतलब क्या है, इसका मतलब है ब्लड लाइन इरुनियन, और इसका मतलब है रोमर रेज रिटर्न्स, यहाँ जेरी नूस की तरफ से एक स्माल टीजर जो है, ड्रॉप हो गया है, उसके बाद उन्होंने अकेले नहीं आए, और साथ में जीमी उसो को भी लेकर आए, और यह चीज भी हो सकती है, कि कोडी वर्सिस रोमन आगे के लिए शिफ्ट हो जाए, और यहाँ यह एंगल देखने हो जाए, कि सोलो कोडी को पीट रहे हैं, और पीट रहे हैं टामाट अटाउंगा है लोगा, वहार रोम अट्रेंस आजाते है, अलोंग विद जीमी एंड जे, तो एक बड़ा बलर लाइन एंगल दोसो आप लोगो क्लैश अधा कासल के एंड में देखने हो लेगा, लेकिन हो क्या रहता है, यह तो टाइम में बताएगा, आपको वीडियो कैसी लगी है, और दोसो रो